हेलो एवरीवन गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके द्वारा गए भेजे गए comment के बारे में। एक स्टूडेंट ने comment बॉक्स में क्वेश्चन लिखा था कि सर ये बताइए कि यदि हमारा back paper आ जाता है btech में और btech में back paper आने के बाद जब result डिक्लेयर किया जाएगा तो उसमें क्या लिखा होगा, उसमें फेल लिखा होगा या फिर कुछ back paper का मेंशन होगा। तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जब result डिक्लेयर किया जाता है back paper आने के बाद तो उसमें back paper क्या है मेंशन होते हैं। तो उसमें देखिए लिखा रहता है कि कैरी ओवर करके क्या है मेंशन होता है। तो देखिए आपका जब result डिक्लेयर होगा तो उसमें देखिए फेल तभी होगा जब आपके back paper क्या है एक सर्टेन लिमिट के बाद क्या है होंगे। तो देखिए नॉर्मली देखिए क्या होता है कि अगर आपकी जो बैक होती हैं वो फोर बैक से ज़्यादा हो जाती हैं, अगर आपकी बैक वन ईयर में फोर बैक से ज़्यादा हो जाती हैं तो फिर आपका क्या है ईयर बैक हो जाता है। और अगर हम सिंपली बैक की बात करें, अगर सिंपल बैक की बात करें, यदि आपको मान लीजिए एक बैक आया तो उसमें आपका जो result है वो फेल नहीं आता है, आप क्या है नेक्स्ट ईयर के लिए क्या है प्रमोट हो जाते हैं। लेकिन वो जिस पेपर में आपका बैक आया है उसको आपको क्या है क्लियर करना पड़ता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि भाई उसमें फेल बिल्कुल मेंशन नहीं होगा, सिर्फ उसमें क्या है back paper मेंशन होगा और किस सब्जेक्ट में बैक आई है वो भी उसमें क्या मेंशन रहता है। और जब आप उस बैक को क्लियर कर लेंगे तो आपको जो फाइनल मार्कशीट होती है वो आपको क्या है प्रोवाइड कर दी जाती है कॉलेज की तरफ से। और यदि फिर भी कोई आपका डाउट रह जाता है तो आप नीचे comment बॉक्स से comment करके पूछ सकते हैं। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए आप प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। And thanks for watching our video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।